भाई ऑर्डर डिलीवर कर दिया मैंने, बड़ा ही लीचर कस्टमर है भाई। जब उसको मैंने बोला कि वहाँ आऊँगा एक्स्ट्रा लगेगा तो कह रहा भाई किस चीज़ का एक्स्ट्रा। मैंने ऐसे ही बोला गाड़ी पानी से नहीं चलता भाई, पेट्रोल लगता है, उस चीज़ के पैसे लगेंगे। मुंडका के तो भाई बहुत ही बुरी हालत है रोड का। राजधानी पार्क तक ठीक है, उससे आगे भाई रोड एकदम बेकार पड़ा हुआ है रोड। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो भाई आज 5 दिन हो गया लेकिन Porter वाले टाइमर अपडेट नहीं कर रहे मेरा। आज भी सुबह जब देखा हूँ मैं तो टाइमर लगा ही हुआ है, 80% कंप्लीशन स्कोर दिखा रहा था। मैंने तो कॉल बैक का रिक्वेस्ट डाला तो 2 बार फ़ोन भी आया, लेकिन वो हर बार कह रहे हैं कि भैया आप अपने ऐप से चेक करो Porter ऐप में, कि वहाँ पर आपको दिखा देगा क्या कितना कंप्लीशन स्कोर चाहिए और कितना लॉगिन our चाहिए, और आप प्राइम हो या नहीं हो वो भी दिखा देगा। मैंने कहा भाई ये सारा चीज़ पता है, अब बस सिस्टम से अपडेट करो, ये अपडेट क्यों नहीं कर रहे हो? क्योंकि Porter ऐप में जो चैट का सिस्टम है वहाँ से तो अपडेट नहीं होगा। तो उनके पास भाई कोई भी अथॉरिटी नहीं है, कोई भी ऑप्शन नहीं है उनके पास कि वो वहाँ से किसी का भी टाइमर हटा सके या किसी का भी टाइमर लगा सके। तो ये सिस्टम से होता है, अब कैसे होता है नहीं होता, ये Porter वाले कैसे करते हैं भाई वो बिल्कुल भी नहीं बता रहे हैं और ना ही मेरा ये टाइमर अपडेट कर रहे हैं, क्योंकि ये Porter वालों ने जानबूझ के टाइमर मेरा लगवाया, इस वजह से काम नहीं हो पा रहा है। और भाई माइक जो है मेरा 6 तारीख का डिलीवरी डेट दिखा रहा था कि 6 तारीख का डिलीवर हो जाएगा, लेकिन किसी रीज़न से वो अब 9 तारीख को आएगा। जो माइक मैंने ऑर्डर किया है वो 9 तारीख को आएगा, तो 3-4 दिन और मतलब ऐसे रहना पड़ेगा भाई। <clears throat> 9 को आएगा तो फिर उसके अगले दिन से आप सभी को मोटो व्लॉग जैसे वीडियो देखने को मिल जाएगा। जैसे भाई मैं पहले बनाता था वीडियो, वैसे ही आप सभी को देखने को मिल जाएगा और फिर बढ़िया मज़ा आएगा। फिर मतलब रेगुलर वीडियो आप सभी को देखने को मिल जाएगा। तो अभी मैं निकलूँगा भाई, 11:30 हो रहा है, तो फटाफट से निकलता हूँ फील्ड में और दिखाता हूँ आप सभी को जैसे ही कोई ऑर्डर मेरे पास आता है। टाइम देख लो, 12:14 हो गया और यहाँ देख लो कुछ भी अपडेट नहीं कर रहे ये Porter वाले भाई, कुछ भी अपडेट नहीं कर रहे। परफॉर्मेंस मेरा 80% है, लॉगिन आवर्स 20 घंटे दे दिया इस महीने में ही मैंने, ये 4 से 5 दिन में, लेकिन फिर भी ये कॉल कराऊँ मैं तो अपडेट करने के लिए तैयार नहीं है। और यहाँ देखो लिखा हुआ है you are not prime partner, यहाँ से भी देख लो, है ना। तो ये 80% कंप्लीशन स्कोर है और 1 तारीख से पहले मेरा भाई 55% से प्लस कंप्लीशन स्कोर होता, लेकिन इसने पिछले महीने में एक हफ्ते तक अपडेट ही नहीं करा कंप्लीशन स्कोर, इस वजह से यहाँ पर मेरा भाई टाइमर लगा हुआ है। अब टाइमर लगा हुआ है तो मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि जो भी ऑर्डर आ रहा है वो कोई ना कोई उठा के ले जा रहा है। तो आज देखते क्या होता है। 12:14 हो रहा है, 6 नवंबर है आज, देख लो 12:14, 15 मिनट हो गए। तो दिखाता हूँ आप सभी को जैसे कोई ऑर्डर आता है मेरे पास। तो भाई टाइम देख लो 12:53 हो रहा है, लगभग 20-25 मिनट, आधा घंटा वेट करने के बाद मेरे पास ऑर्डर आ गया एक 413 रुपये का। इसे लेके जाना भाई नोएडा सेक्टर 127। तो ये मुझे इसलिए मिला है क्योंकि ये नोएडा 127 का है, इसी वजह से, क्योंकि यहाँ से 127 का ऑर्डर कोई भी नहीं उठाता।
यहाँ से वही ऑर्डर उठता है नोएडा का, जैसे 63 हो गया, 10 हो गया, 9 हो गया, 16 हो गया, वहीं का ऑर्डर यहाँ से जो राइडर होते हैं वो उठाते हैं। तो अभी मैं पहुँच गया हूँ पिकअप लोकेशन पे, यहाँ से पिकअप करना है। तो फटाफट से ऑर्डर को पिकअप करके और फिर दिखाता हूँ आप सभी को क्या सामान होने वाला है इसमें। भाई सामान मिल गया मुझे, सामान मैंने पिकअप कर लिया है। ये ऐसे छोटे छोटे 2 बॉक्स है, इसी को लेके जाना भाई। चलो चलते हैं फटाफट से। ऑर्डर रख लिया मैंने बैग में, अब यहाँ से करता हूँ ट्रिप को स्टार्ट और दिखा देता हूँ आप सभी को कितना इसका डिस्टेंस दिखा रहा है। 413 रुपये का ऑर्डर है। तो डिस्टेंस देख लो भाई, ये ट्रेन ही खुल जाता है सबसे पहले तो। ये भाई 42 किलोमीटर का डिस्टेंस दिखा रहा है, 1 घंटा 17 मिनट लगेगा। और अगर यहाँ से देखें तो 43 किलोमीटर का, और यहाँ से देखें तो 46। तो ये भाई बाहर बाहर से ले जा रहा है। अगर मैं अंदर से जाऊँगा ना ये मॉडल टाउन होते हुए तो कुछ कम पड़ेगा, लेकिन ये 42 किलोमीटर से ही दिखा रहा है और 413 रुपये का ऑर्डर है। ऑर्डर देख लो कितने का है, 413 रुपये का। भाई यही ऑर्डर अगर 63 या 9-10 सेक्टर का रहता ना, जहाँ से ऑर्डर वापसी का बच जाता है, तो कोई भी उठा लेता, ठीक है। लेकिन ये जो ऑर्डर है मेरे साथ 2 और बंदों पे बजा है जो कि वहीं बैठा हुआ था M2 के पर ही, लेकिन उन्होंने भाई नहीं उठाया क्योंकि अरे वहाँ से बचता नहीं है, जाना नहीं। मैंने इसलिए उठाया कि वहाँ से नहीं बजेगा तो भाई मैं ओखला आ जाऊँगा, क्योंकि मेरा टाइमर भी लगा हुआ, अगर बजेगा भी तो हाथ नहीं आएगा मेरे वो ऑर्डर। 10 सेकंड का जो टाइमर लगाया ना भाई, बहुत बेकार टाइमर लगा दिया है मेरा। तो चलते हैं भाई, इसको डिलीवर करते हैं फटाफट से। मेरे पास और भी ऑप्शन है, अंकल डिलीवरी बोर्ड जो देखता हूँ, अगर मिल गया कुछ तो ठीक है, नहीं तो मिलता हूँ आप सभी से सीधा नोएडा में। भाई ऑर्डर डिलीवर कर दिया मैंने, बड़ा ही लीचर कस्टमर है भाई। जब उसको मैंने बोला कि वहाँ आऊँगा एक्स्ट्रा लगेगा, तो कह रहा भाई किस चीज़ का एक्स्ट्रा। मैंने ऐसे ही बोला गाड़ी पानी से नहीं चलता भाई, पेट्रोल लगता है, उस चीज़ के पैसे लगेंगे। और जब ये इसका बंदा आया था अभी मैंने ऑर्डर दे दिया, जब 413 रुपये बोला तो कह रहा भाई 200 रुपये में आता है। मैंने कहा वो जिसने बुक करा है ना उसको बोलते हैं कि भैया 200 रुपये में मुझे भेजना है, 200 रुपये में कोई बुक कर दो, तो वो 200 रुपये वाला कंपनी बोलता भेजता, वो अभी नहीं आता, और वो भी वहाँ आने के पैसे ही लेता। तो भाई फाइनली पैसे दे दिया है 413 रुपये। ऐसे ऐसे कस्टमर मिलता है जिनको समझाना पड़ता है उसी के लैंग्वेज में, जैसे वो बोल रहा है ना वैसे ही उनको समझाना पड़ता है। उसने बोला कि भाई 200 रुपये ले ले, मैंने कहा मैं अपने मुँह से थोड़ी ना बता रहा हूँ, मैं मोल भाव थोड़ी ना कर रहा हूँ कि 200 रुपये ले लूँ, ये मेरे थोड़ी ना पैसे, ये तो भाई कंपनी ने कैलकुलेट करके दिए मुझे। कंपनी ने बोले कि आपको इतने रुपए कस्टमर से लेना है और कस्टमर को बोले कि आपको इतने रुपए राइडर को देना है। तो ये मैं कहा भाई ये तो कंपनी ने डिसाइड करा और कस्टमर ने मिलकर डिसाइड करा कि इतने पैसे में हम भेजेंगे, और कंपनी ने बोला कि इतने पैसे में हम आपका पार्सल भिजवा देंगे। तो फाइनली ये पैसा मिल गया, तो इसको कर देता हूँ भाई ट्रिप एंड।
और ये हो गया अपना ट्रिप एंड, 330 रुपये अर्निंग हो गया। अगर लॉग इन our की बात करूँ तो भाई 2 घंटे 23 मिनट, वहाँ पे करीब आधा घंटा के आसपास लगा मुझे, है ना। और रास्ते में मैं एक क्लिप शूट कर रहा था कैमरे से, तो उसमें 15-20 मिनट टाइम लग गया। तो ये सामने ना, यहाँ पे सामने भाई DLF mall है नोएडा का, तो देखता हूँ अभी DLF, हाँ मॉल ऑफ नोएडा है। ये देखो यहाँ से आपको दिख जाएगा, यहाँ मैप पे दिखाता हूँ। ये देखो ये वाला जो है ना भाई, कहाँ गया, हाँ कहाँ गया, अभी तो यही था। ये रहा भाई, ये देखो मॉल ऑफ नोएडा है ना, तो ये वाला है। और यहाँ से ऑर्डर बजते रहते हैं, तो मैं थोड़ी देर ना यहाँ वेट करता हूँ, अगर यहाँ से मिल गया तो ठीक है, नहीं तो फिर निकलेंगे भैया कहीं और के साइड। भाई नोएडा में करीब 1 घंटा रुका मैं, कोई भी ऑर्डर नहीं बजा। और एक ऑर्डर आते आते रास्ते में बजा एक ऑर्डर, जो कि था ये तिमारपुर का 300 रुपये का, तो वो भी हाथ नहीं आया। तो फिर मैं वहाँ से भाई 10 किलोमीटर था ओखला फेस 1, तो मैंने कहा यार चलो ओखला ही चलते हैं, क्योंकि वहाँ से अगर उधर भी जाऊँगा मैं सेक्टर 9 10 भी जाऊँगा या 16 जाऊँगा तो 8-9 किलोमीटर मुझे पड़ेगा ही, वो भी उतना ही पड़ेगा। तो मैंने कहा यार ओखला ही चलते हैं, ओखला से बचते रहते हैं। और ओखला में ये होता है कि अगर जिसके पास टाइमर लगा है ना उसके भी हाथ में ऑर्डर आ जाता है। तो मैं ओखला आ गया, अब यहाँ पर वेट कर रहा हूँ मैं, कोई ऑर्डर बच जाए भाई। अभी 78 रुपये का बचा तो वो मैंने उठाया नहीं, मैंने कहा यहाँ से बड़ा ही ऑर्डर ये घर के साइड का लेके जाऊँगा, एक ही ऑर्डर लगेगा लेकिन बड़ा ही मारूंगा मैं, क्योंकि छोटे ऑर्डर में टाइम वेस्ट नहीं करना। तो मैं आ गया ओखला। नोएडा से तो भाई मुश्किल ही होता है बचना, 10 किलोमीटर आया हूँ मैं खाली। अब देखते हैं यहाँ से कुछ मिलता है या फिर नहीं मिलता, या खाली जाना पड़ता है भाई। तो भाई फाइनली टाइम देखो, यहाँ भी मुझे 1 घंटा वेट करना पड़ा। ऑर्डर मेरे पास आ गया भाई। ऑर्डर कहाँ का है दिखाता हूँ आप सभी को। बहुत मस्त ऑर्डर आया भाई, 480 रुपये का ऑर्डर आया और ये मुझे मिल गया है। क्यों मिला है, किस वजह से, वो मैं आप सभी को बताऊंगा, क्योंकि इसमें एड्रेस लिखा हुआ नहीं आ रहा था कहाँ का ऑर्डर है। जैसे मैप में होता है ना MCQ ऐसे लिखा हुआ आ रहा था, इसमें एड्रेस लिखा हुआ नहीं आ रहा था। 480 रुपये लिखा हुआ आ रहा था और सिर्फ दिल्ली लिखा हुआ आ रहा था। तो मैंने उठा लिया, मैंने कहा भाई 480 से इधर का उधर के साइड का ही होगा, मेरे साइड का ही होगा, और निकला भी उधर का ही। कहाँ का बताऊँ, टिकरी कला का भाई। देखो टिकरी कला का ऑर्डर है ये 480 रुपये का। और इसका पिकअप दिखाता हूँ आप सभी को एक बार। तो पिकअप जो है वो 600 मीटर से है सिर्फ। तो चलते हैं यार फटाफट से पिकअप करते हैं भाई। ये इस ऑर्डर में अगर एड्रेस लिखा हुआ था ना तो ये मेरे हाथ कभी भी नहीं आता, क्योंकि मेरे पे टाइमर लगा हुआ है, 10 सेकंड का डिले लगा हुआ है और एड्रेस लिखा हुआ नहीं आया। ये बढ़िया था भाई, इस वजह से ये ऑर्डर मेरे हाथ आ गया। तो फटाफट से चलते हैं भाई पिकअप करने इस ऑर्डर को। भाई ये ऑर्डर है, ये प्रिंट है, इसे लेके जाना है भाई मुंड का। और ये देखो 4:57 हो रहा है। और कहाँ गया भाई Porter, ये कर दिया मैंने ट्रिप स्टार्ट। 480 रुपये का ऑर्डर है भाई, मुंडका वो वहाँ लेके जाना है टिकरी कला। ये देखो पूरा परफेक्ट एड्रेस है भाई। देखो क्या लिखा हुआ आ रहा था, ये लिखा हुआ आ रहा था जब मेरे पास ये ऑर्डर आया, ये लिखा हुआ आ रहा था MXRG +8MC। इसी वजह से कोई इस ऑर्डर को नहीं उठाया और ये ऑर्डर मुझे मिल गया। मुझे पता था 480 रुपये का उधर का ही होगा और ये हल्का सा ही सामान है, तो इधर से मैं अगर चाहूँ तो अंकल वगैरह भी ले सकता हूँ। रूट दिखा रहा भाई 44 किलोमीटर का इसका रूट दिखा रहा है। देखो 44 किलोमीटर 1 घंटा 44 मिनट लगेगा। यहाँ से दिखा रहा है 46 किलोमीटर 1 घंटा 47 मिनट। तो यहीं से चलते हैं भाई। अब ये 45 हो गया, ये भाई ये 44 1 घंटा 44 मिनट, लगभग 2 घंटा लगेगा इस ऑर्डर को डिलीवर करने में। और ये देखो बहादुरगढ़ से थोड़ा सा पहले लेके जाना है, तो चलो भाई चलते फटाफट से इस ऑर्डर को डिलीवर करने। ये देखो कुछ ऐसे लिखे हुआ आया था, ऐसा लिखा हुआ आया था और मेरे पास 10 सेकंड का टाइमर लगा हुआ था, लेकिन इसी वजह से किसी ने नहीं उठाया और मैंने इस ऑर्डर को उठा लिया। तो भाई यहाँ से तो मिल गया है, अब टिकरी कला से मिलेगा नहीं मिलेगा वहाँ से मुझे नहीं लगता, वहाँ से कोई उम्मीद। वहाँ से फिर मुझे एक घर का ही चाहिए, घर वहाँ से मेरा 10 से 12 किलोमीटर पर बचेगा सिर्फ। तो यहाँ से निकल गया, यही बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। तो फटाफट से चलते हैं इस ऑर्डर को डिलीवर करने हैं। टाइम देखो 6:50 हो रहे हैं, 2 घंटे लग गए पिकअप से लेके ड्रॉप तक। ठीक है, इस ऑर्डर में 480 रुपये का ऑर्डर था, डिलीवर हो गया है पूरा ये कंप्लीट। अब इसे कर दिया मैंने कैश कलेक्टेड और ये कह रहा है कि भैया अब 219 रुपये डालो, यानी 714 का अर्निंग हुआ, 219 रुपये डालो तो 40 रुपये मेरा वॉलेट पहले से ही माइनस था। मैं जैसे ही इसको ऑफलाइन करूँगा ना, ये कर दिया सस्पेंड। अब मुझे भाई इसमें 219 रुपये 40 पैसे डालना पड़ेगा, तब जाके मेरा आईडी ये खुलेगा। तो मैं फटाफट से एक बार ना इसमें डाल देता हूँ, जो वॉलेट है मेरा वो रिचार्ज कर देता हूँ। अगर यहाँ से कोई ऑर्डर बच गया तो भैया ले जाऊँगा मैं घर के साइड का, क्योंकि घर खाली जाना ही है, रास्ते में होगा कुछ ना कुछ बच जाएगा मुंडका से। और भाई मुंडका की इतने हालत ख़राब है ना, क्या ही बताऊँ। तो ये मैं कर दिया भैया, क्या पिन डाला है ये डाल दिया मैंने, और ये हो गया मेरा वॉलेट 0। अब एक बार इसे रिफ़्रेश करते हैं और फिर यहाँ से करते हैं ऑनलाइन। देखते हैं भाई आईडी तो मेरा चालू हो गया। 714 रुपये का अर्निंग हुआ है कितने घंटे में, 6 घंटे 35 मिनट में, सिर्फ 2 ट्रिप लगा भाई। अब पूरा देखो अंधेरा है यहाँ पे भाई, अभी तो 6 बजने से पहले ही अंधेरा हो जाता है, 5:30 बजे अंधेरा हो जाता है भाई। अभी ठंड का टाइम आ गया इस वजह से। तो अभी देखो यहाँ पीछे जो कंपनी है ना, ये कंपनी यहाँ दिया है मैंने ऑर्डर, पूरा स्ट्रीट लाइट नहीं है भाई, कहीं भी लाइट नहीं है।
देखो अभी डिलीवर करा ना मैंने, अभी लाइट जलाया, अभी आपको दिखाया था। देखो सामने से गाड़ी आ रही है, कितना अंधेरा भाई, यानी 5:30 बजे के आसपास अब अंधेरा होने लगा है पूरा, 6 बजे तक पूरा रात हो जाता है। ये लाइट जो है मैं इसलिए साथ लेके चलता हूँ कि कहीं अगर अंधेरे में अगर शूट करना हुआ तो भाई लाइट कहाँ खोजूंगा मैं। देखो इधर कहीं भी पीछे कहीं पर भी लाइट नहीं है, लाइट लगा भी है तो फैक्ट्री के बाहर लगा हुआ है, वो भी थोड़ा सा उससे क्लियर नहीं आएगा इतना फेस मेरा, तो इस वजह से मैं लाइट भी लेके चलता हूँ। अब यहाँ से मैं निकल रहा हूँ धीरे धीरे मुंडका के, तो भाई बहुत ही बुरी हालत है रोड का। राजधानी पार्क तक ठीक है, उससे आगे भाई रोड एकदम बेकार पड़ा हुआ है रोड। तो चलो भाई 6:53 हो गए, तो यहाँ कुछ बस तो नहीं रहा, मैंने आईडी तो कर दिया। 6:53 हो गए, यहाँ कुछ बज नहीं रहा, धीरे धीरे निकलते हैं भाई घर पे। अगर कुछ बजा तो आप सभी को दिखा दूंगा, नहीं तो मिलते सीधा घर पे।
तो भाई वो ऑर्डर देने के बाद टिकरी में मैं करीब 10 मिनट बैठा, मैंने कहा कि देखते हैं यार अगर कोई ऑर्डर बजेगा तो मैं उठा लूँगा। तो कोई भी नहीं बजा, तो वहाँ से फिर मैं आ गया सीधा घर, क्योंकि मेरे घर पे पूजा भी था और आज भाई छठ पूजा है, तो आज तो मैं जाऊँगा नहीं क्योंकि आज पूरे दिन हमें इसी में लगना है। तो आज और कल पूजा है, तो कल मैं शायद निकलूँगा, आज तो नहीं निकल पाऊँगा, आज मैं छुट्टी पे हूँ भाई, तो कल मैं निकल पाऊँगा। तो कल आप सभी को कल वीडियो बनाऊँगा। और माइक जो है मेरा वो परसों आएगा भाई, परसों माइक आएगा, तो परसों से फिर आपको लगातार वीडियो मिलेगा, यानी संडे से लगातार आप सभी को वीडियो मिलेगा। माइक आ जाएगा मेरा तो मुझे वीडियो बनाने में आसानी हो जाएगा बहुत, ठीक है। तो मंडे से आप सभी को, मंडे संडे से आप सभी को भाई रेगुलर वीडियो मिल जाएगा, वो भी मोटो ब्लॉग के तरह। टाइमर लगा दिया है Porter वालों ने मेरा, और अभी क्या हो रहा है मेरे साथ भाई आप सभी को बता ही रहा हूँ मैं। बाकी मैंने कॉल भी करा, बहुत बार रिक्वेस्ट डाला कॉल बैक करने का, 3-4 बार मेरे पास फ़ोन भी है, वो एक ही जवाब दे रहे हैं कि आप अपने एप्लीकेशन में देखिए, वहाँ पर आपको चैट बॉक्स दिया गया है, उसमें जाकर आप पता कर लीजिए। वाह भाई मुझे सारा चीज़ पता है, लेकिन तुम अपडेट क्यों नहीं कर रहे? इनका दिमाग भाई ख़त्म हो गया, अब इनके पास दिमाग नहीं है Porter वालों के पास कि करना क्या है, ये पागल हो गए हैं, ठीक है। तो भाई इस वीडियो को मैं यहीं पर एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।